कि हलो वाइस आज मैं आपको बताने जा रहा हूं कि वाटर ओवरफ्लोव डीसी अलार्म कैसे फिट किया जाता है इसको मैंने अमेजाउन से पर्चेस किया है और इसका लिंक आपको वायोम मिल जाएगा कि जैसा कि आप देख सकते हैं इसके साथ में एक सिंसर है अब इसको भी ओपन कर लेते हैं यह का सिंसर और उसका चोटे होते हैं आप अपनी सुविधा नुसार इसको लंबा कर सकते हैं इसमें जोइंट लगा करके इसके वायर्स को छील लेता है और ये दोनों पॉइंट पर इसको लगा कर लेते हैं जैसा कि ये डीसी अलारम है ये बैटरी सबता है इसके लिए आपको दो डॉबल ए बैटरी चाहिए हों क्योंकि वायर्स को फोले बैटरी मुष्ट होता है आप किसी भी पतले स्कूरू डायवर से इसकूर को खोल लिजेगा और इसी जास पॉइंट पर अब दोनों वायर्स को टाइट कर दिजेगा ये मैंने दोनों को टाइट कर दिया है अब सबसे पहले हम अपने अलार्म को कि ये सभी तरीके से भर कर रहा है या नहीं कर रहा है इसके लिए मैं पानी की ज़बर पड़ेगी अब sensor को पानी में डालकर स्विच को अन करके पानी की थार वाइर है क्रिकिया आटेंट्टिशन पीजिस वॉटर टेंट इस वूकिरा दूफ अब sensor को लंबा करने के लिए मैंने extra wire का इस्तमाल किया है जो कि मैंने अपने पास से लगाया हुआ है इससे हमारे sensor का wire अपने मन मताबिक लंबा कर सकते हैं आप इसके एक सिरे पर sensor के दोनों wire को लगा कर टेप कर दीजेगा आपका wire आपके मन मताबिक लंबा हो जाएगा आप इसे अपनी टंकी तक पहुचा सकते जैसे कि यह देखिया मैंने टंकी के साथ में इसको wire को खुब्सूरत तरिके से टाइस कर दिया और यह नीचे की तरफ हमारे कमरे में जा रहा है अब आपकी टंकी में overflow point जहां पर होता है वहां से sensor को अंदर करके जितना चाहे उतना लटका सकते हैं आप बहुत ज्यादा लटकाईगा नहीं तो टंकी आधी भर के अलाम बजने लगेगा आप हलका सा इसको नीचे करके वह उस जगा पर उसको टाइट से बान दिजेगा जिससे की sensor आगे पीछे हिलने ना पाए है और ज्यादा पानी में लटकने ना पाए है अब मैंने इसको टाइक से बान दिया है अब आप अपने alarm को अपने स्टार्टर के पास में ही लगा दीजे जैसे कि आपको machine overflow होती है आप महीं से alarm को बंद कर सकते हैं और मोटर को बं सबस्टार के लो तो सबस्टार करे इया धूसरा इंब क्याद कर दो अदोगों कि आखे हैं यह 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 इगा झाल झाल